हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू विंटेक इलेक्ट्रोनिक जैसे कि आप लोग देख रहे हो हमने एक स्टीरियो एंप्लिफायर बोर्ड ऑनलाइन ओर्डर किया था जो कि आज आ चुका है यह एक 100 प्यास 100 वाट्स का मीनी स्टीरियो एंप्लिफायर बोर्ड है जिसमें ब्लुटूथ ऑक्स और यूस्बी ऑप्शन भी एवेलेबल है तो चलिए फ्रेंड्स इसे अन्बॉक्सिंग करते हैं और इसे इसके सारे फीचर्स को चेक करते हैं और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आप लोगों को सारी यूसफुल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें क्वाल सकते संसे मिलती नहीं कर लंगर कि पड़िकेशन मिलती रहें अगर अभाइब के अभी बुल बच्वाल रहें मिलती अबहें क्वाल पाल प्लबती विए लगका चाहना तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो इसके अंदर हमें कुछ एसेसरीज मिली है साथ में यह वॉल्यूम कंट्रोल का नॉब है यह इसका फ्रेंट और बैक पैनल दिया हुआ है बोड का और यह है इसका audio kit तो देखें इसके साथ हमें एक screw driver भी मिला हुआ है यह कि बीसी supply के लिए एक socket दिया हुआ है जो कि आप transformer या कोई भी एक adapter लगाते हो है पाथ से 24 वर्ल्ट का adapter इसको support करता है और एक यह सिलेक्टर नॉब दिया है जो की Bluetooth और वो option सेक्ट करने के लिए तो चलिए आईए इससे हम एसेंबल करते हैं और एसेंबल करने के बाद देखते हैं यह कैसा लगता है करके तो फ्रेंड्स यह जो सिलेक्टर नॉब है इसको थोड़ा आराम से यहां पर अपने को लगा देना है और यह इसका फ्रेंट बैक पैनल दिया हुआ है यह फ्रेंट का पैनल है इसका और यह इसके बैक का पैनल तो हमें पहले बैक का पैनल फिट करके ले लेना है बहुत इजी है इसे फिट करना इसे कुछ करना नहीं है एक एक स्कुरू लगा के इसका जो मिडल एक्स्टेंशन है उसमें टाइट कर लेना है पहले वन साइट का चारों लगा के ले लीजिए जिससे आपको फिट करने में आसानी हो झाल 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 यह इसका अपर साइड है अपर साइड आप इसका देखे लगाई है यह इसका सिलेक्टर नॉब है वरबर इसके सिलेक्टर नॉब में बेठेगा यह इसका छोरन के नॉब में हैं यह तो देखिए कुछ इस तरीके से बन जाता है यह टोटनी और जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि इसकी बिल्डिन कॉलिटी काफी अच्छी है इसका जो मेड है वो काफी अच्छा है और easy to use बनाया हुआ है सारे instruction दिये हुए यह DC socket है जो यह 5-24V तक का support करता है आपको कोई भी laptop adapter या कोई भी आपके पास adapter होगा 5-24V तक का आप इसमें इसे input दे सकते हो यह एक aux out का option दिया हुआ है अगर आपको headphone वगेरे में भी सुनना है तो आप इसमें लगा के सुन सकते हो यह speakers के sign बने हुए है जो कि यहां पर आप left और right के दोने speakers connect कर सकते हो 100 watts तक के aux in का option दिया हुआ है mobile से अगर आपको बजाना है तो mobile भी आप connect करके इसमें बजा सकते हो usb option है जिसमें आप pen drive वगेरे भी लगा के गाने सुन सकते हो जैसे कि हमने ये वीडियो में unboxing और assembling की है वैसे ही हम next वीडियो में इसका sound और Bluetooth टेस्ट करेंगे अगर आप लोगों को मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजे थैंक यू गाइस पो वाचिंग माइवीडियो